नमस्कार, आप देख रहे हैं Marudhar Bulletin और मैं हूं आपके साथ अश्विनी सिरोही। Corona Virus के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का खतरा पूरी दुनिया के लिए चिंता का सबब बना हुआ है। इस नए वेरिएंट से भारत भी अब दहशत में है। वैज्ञानिकों का कहना है कि Omicron variant Delta variant से भी ज्यादा घातक है। अभी भी इस बात को लेकर संशय बना हुआ है कि इस वेरिएंट का कितना असर होगा, जो चिंता सबको सता रही है। Delta variant से देश में जितनी मौत हुई उससे सभी में दहशत का माहौल था और अब ये वेरिएंट डेल्टा से भी ज्यादा खतरनाक बताया जा रहा है। ऐसे में ओमिक्रॉन को लेकर सरकार अलर्ट है। Omicron variant के खतरे को देखते हुए राजस्थान समेत भारत के तमाम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर विदेशों से आने वाले यात्रियों के लिए केंद्र सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। दूसरे देशों से भारत आने वाले यात्रियों को अब एयर सुविधा पोर्टल पर अपने प्लान की पूरी डिटेल देनी होगी। साथ ही वे भारत आने के बाद किस राज्य के किस जिले या गांव में जाएंगे, इसके बारे में भी सूचना देनी होगी। इतना ही नहीं, विदेशों से भारत आने वाले हर व्यक्ति को आरटीपीसीआर रिपोर्ट चेक की जाएगी। कोई व्यक्ति पॉजिटिव आता है तो उसके सैंपल की genome sequencing करवाई जाएगी। विदेशों से आने वाले यात्रियों को अपने चौदह दिन पूर्व की ट्रैवल हिस्ट्री देनी होगी। इसके अलावा जयपुर एयरपोर्ट पर उनकी आरटीपीसीआर रिपोर्ट भी देखी जाएगी। जिनकी रिपोर्ट नेगेटिव है उन्हें मेडिकल एंड हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम दो से पांच दिन तक मॉनिटरिंग करेगी और उनकी बाद में आरटीपीसीआर टेस्ट करेगी। वहीं बता दें कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के सचिव की ओर से जारी की गई नई गाइडलाइन की पालना सभी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर की जाएगी। इसके अलावा घरेलू उड़ानों में सफर करने वाले यात्रियों के लिए भी गाइडलाइन जारी की गई है। इसके तहत हर यात्री को कोविड प्रोटोकॉल की पालना करनी पड़ेगी। इस तरह की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Marudhar Bulletin. नमस्कार।